हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और मीडियम लेंथ में नज़र आ रही हैं। सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ बारीक सीधी खड़ी रेखाएं भी नज़र आएंगी, कुछ इस तरह की रेखाएं जिनका होना काफ़ी अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। फिंगर्स की थिकनेस आप यहाँ से बेस फैलेंजेस से चेक कर सकते हैं, काफ़ी थिक फिंगर्स जो बहुत अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को दर्शाती हैं। अगर हम पर्टिकुलर फिंगर्स की बात करें तो आप देख सकते हैं इनकी तर्जनी उंगली यानी गुरु फिंगर अच्छी लंबाई में है, काफ़ी थिक है, बिल्कुल स्ट्रेट है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफ़ी नॉलेजेबल होते हैं। लाइफ में स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी ऐसे व्यक्ति का झुकाव आपको देखने को मिलेगा। और जिन लोगों की बृहस्पति फिंगर अच्छी लेंथ में हो और थिक हो, ऐसे व्यक्ति दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाले, अच्छी गाइडेंस देने वाले देखे जा सकते हैं। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो काफ़ी अच्छी लंबाई में शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट नज़र आ रही है। इस तरह की शनि फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, न्यायप्रिय टाइप की नेचर, एक अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और अच्छी लेंथ में इनकी सूर्य फिंगर नज़र आ रही है।
इस तरह की सूर्य फिंगर नेटिव को क्रिएटिव नेचर का बनाती है। काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक और क्रिएटिविटी वाली क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेंगी। और जिन लोगों की यह फिंगर अच्छी लंबाई में हो, बिल्कुल स्ट्रेट हो, ऐसे व्यक्ति एक अच्छा सोशल सर्कल जीवन में बना पाने में भी कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी सबसे छोटी फिंगर और सूर्य फिंगर के बीच में बनने वाले एक फेयर गैप की, आपको यहाँ पर एक अच्छा गैप इनकी हथेली में इस एरिया में बनता हुआ नजर आएगा। वैसे गैप सभी फिंगर्स में हैं जो नेटिव को इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाते हैं, लेकिन अगर इन दोनों फिंगर्स के बीच में सूर्य फिंगर और मरकरी फिंगर के बीच में अच्छा गैप बन रहा हो तो यह नेटिव को थोड़ा रिबिलियन नेचर का भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जिद्दी स्वभाव के होते हैं जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही छोड़ते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव इनका रहेगा और काफ़ी इंडिपेंडेंट टाइप की अप्रोच ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो यह फिंगर लंबाई में अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट है, जिस वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे नेटिव के अच्छे रहते हैं और ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग देखने को मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले अगर हम इनके गुरु पर्वत की बात करें तो आप देख सकते हैं यह एरिया आपको हल्का सा उठा हुआ नजर आएगा। गुरु पर्वत का अच्छी फॉर्मेशन में होना, उभरा हुआ होना नेटिव को ज्ञानवान बनाता है। समाज में एक अच्छी रेपुटेशन ऐसे व्यक्ति की बनती है। अच्छा मान सम्मान भी सोसाइटी में ऐसे व्यक्ति को मिलता है जिनका बृहस्पति एरिया अच्छा नजर आए। इसी के साथ साथ कुछ प्रोग्रेस लाइंस भी मौजूद हैं। यह रेखाएं जो इनकी मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा से निकलकर ऊपर की तरफ गुरु पर्वत की तरफ बढ़ रही हैं, इन रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस के नाम से जाना जाता है, यानी तरक्की की रेखाएं भी इन रेखाओं को कहा जाता है और हाथ में इन रेखाओं का होना बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव अपने जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में भी ज़रूर कामयाब होता है। अगर हम शनि की बात करें तो शनि का माउंट बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है। शनि माउंट का इस तरह की फॉर्मेशन में होना जीवन में स्ट्रगल को बढ़ाता है। किसी व्यक्ति का शनि पर्वत फ्लैट हो, ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी काम करना पड़ता है। जीवन में मेहनत भी ऐसे व्यक्ति के अधिक रहती है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि इनके हाथ में एक स्पष्ट भाग्य रेखा मौजूद है। यह रेखा जो आपको लगभग इस एरिया से चलती हुई नजर आएगी, बिल्कुल नीचे से आप देख सकते हैं शुरू होती हुई यह रेखा इस तरह से यहाँ पर आकर थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ आगे बढ़ रही है, कुछ इस तरह से, और यह रेखा आगे कंटिन्यू होती हुई बीच-बीच में कुछ रेखाएं इनकी भाग्य रेखा को काटती हुई भी आपको नजर आएंगी, कुछ इस तरह की फॉर्मेशन जो इनकी फेट लाइन को थोड़ा डिस्टर्ब कर रही हैं। इस तरह की रेखाओं का होना जीवन में आने वाले उतार चढ़ावों को इंडिकेट करता है। लाइफ में काफ़ी अप्स एंड डाउन्स ऐसा व्यक्ति देखता है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि यह रेखा मौजूद है इनके हाथ में, जिस वजह से नेटिव काफ़ी अच्छा धन कमाता है और इनके हाथ में एक बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल भी फॉर्म हो रहा है। मनी ट्रायंगल के लिए हमें यहाँ पर कुछ और रेखाओं का भी होना ज़रूरी होता है। जैसे सबसे पहले तो यही रेखा है जिसको हम भाग्य रेखा कहते हैं। दूसरी रेखा यहाँ पर इस रेखा का होना ज़रूरी होता है जिसको मरकरी लाइन या बिज़नेस लाइन भी कहा जाता है। उनके हाथ में काफ़ी स्पष्ट है, काफ़ी लंबी है और हाथ में मरकरी लाइन का होना नेटिव को काफ़ी स्ट्रॉन्ग बिज़नेस सेंस देता है। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी तरह का खुद का काम कर कर अच्छा धन कमा पाने में सक्षम रहते हैं। बिज़नेस एक्यूमेन ऐसे व्यक्ति का स्ट्रांग होता है, कैलकुलेशंस अच्छी होती हैं और पूर्वानुमान लगाने की बहुत अच्छी क्षमता ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा एक तीसरी रेखा है जिसको हम मस्तिष्क रेखा कहते हैं। आप देख पाएँगे यह रेखा आपको स्पष्ट नजर आएगी कुछ इस तरह से चलती हुई, और इवन यह रेखा आगे चलकर बाई फोर हो रही है, लेकिन इस ब्रांच का होना बहुत जरूरी है मनी ट्रायंगल के लिए। और तीसरी यह मरकरी लाइन, तीनों रेखाएँ यहाँ पर मौजूद है और एक स्पष्ट ट्रायंगल यहाँ पर इनके हाथ में, जिसको हम धन त्रिकोण भी कहते हैं, वो बनता हुआ। इस तरह का ट्रायंगल होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर काफ़ी अच्छा धन कमा पाने में कामयाब होगा और काफ़ी अच्छा धन संचय कर पाएगा। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य पर्वत हल्का सा फ्लैट और दबा हुआ आपको नजर आएगा और इस तरह का सूर्य माउंट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में यश की कमी महसूस हो सकती है। ऐसा व्यक्ति अपने खास तौर पर करीबी लोगों के लिए कितना भी उनका काम कर ले, उनकी कितनी भी मदद कर ले, बदले में उन्हें बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन नहीं मिल पाती, जिसको हम यश की कमी कह सकते हैं। ऐसा व्यक्ति लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है, लेकिन बदले में कोई रिवार्ड ना मिल पाना, इस वजह से थोड़ी सी सूर्य के, सूर्य पर्वत के दबने की वजह से नेटिव को अपने जीवन में इस तरह की यश की कमी महसूस हो सकती है। मरकरी माउंट यहाँ पर अच्छा है, भले ही हल्का सा लो सेट है यह माउंट, जिस वजह से थोड़ी शाई नेचर रह सकती है, लेकिन एक उभरा हुआ और बिल्कुल स्पष्ट मरकरी माउंट और एक लंबी मरकरी लाइन का इनके हाथ में होना काफ़ी पॉजिटिव संकेत के तौर पर देखा जा सकता है। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की। आप देखेंगे इनके हाथ में यह इनकी हार्ट लाइन है, एक ब्रांच ऊपर की तरफ भी चलती हुई, जिस वजह से थोड़ी इमोशनल नेचर इनकी नजर आ रही है। और यह जो ब्रांच है आप देखोगे आगे चलकर बाई फोर्क हो रही है, यानी एक विष्णु चिन्ह यहाँ पर आपको बनाती हुई नजर आएगी। इस तरह का जो साइन बनता है इसको विष्णु सिंबल कहा जाता है और हाथ में इस तरह का चिन्ह अगर स्पष्ट रूप में बन रहा हो तो ऐसा व्यक्ति अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में जरूर कामयाब होता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश जीवन में करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है।
आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की। आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो मस्तिष्क रेखा है हल्का सा झुक रही है। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा आपको इस तरह से नीचे की तरफ डिप लेती हुई नजर आएगी और यह जो एरिया रहता है चंद्र पर्वत का एरिया होता है, मून का एरिया होता है। और अगर किसी व्यक्ति की जो मस्तिष्क रेखा है वो मून एरिया की तरफ बढ़ जाए तो ऐसे व्यक्ति की कल्पनाशीलता काफ़ी ज़्यादा होती है। ऐसे व्यक्ति ओवर थिंकर हो सकते हैं, ओवर इमेजिनेशंस करने वाले, कल्पनाशीलता में रहने वाले हो सकते हैं। और यहाँ पर एक फोर्क बनता हुआ भी आपको नजर आएगा। यह जो इनकी ब्रांच है इनकी मस्तिष्क रेखा की, इसमें से ही एक ब्रांच निकलकर एक इस तरह का फोर्क बना रही है और ऐसा फोर्क हाथ में बनना राइटर्स फोर्क कहलाता है। अगर ऐसा व्यक्ति अपनी इमेजिनेशंस को, अपनी कल्पनाशीलता को चैनलाइज कर ले, यानी कुछ ना कुछ क्रिएटिव काम अपने जीवन में करता रहे, कुछ आर्टिस्टिक काम करे या कुछ ना कुछ ऐसा काम जिसमें नेटिव अपने आप को बिजी रख सके, तो उससे क्या होता है कि ऐसे व्यक्ति की जो एनर्जीज हैं वो चैनलाइज हो जाती हैं। अदरवाइज अगर ऐसा व्यक्ति खाली रहता है, कुछ भी क्रिएटिव काम जीवन में नहीं करता, तब यह रेखा नेटिव को बेवजह का तनाव दे सकती है और इस तरह की फोर्क्ड लाइन होने के बावजूद भी नेटिव को एंग्जाइटी और स्ट्रेस का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम इनके, इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जीवन रेखा अच्छी लंबाई में है और जीवन रेखा का अच्छी लेंथ में होना पॉजिटिव माना जाता है। इस तरह की एक लंबी और स्पष्ट जीवन रेखा हाथ में हो तो ऐसे व्यक्ति की जो एज है लगभग 75 के आसपास रहने की काफ़ी संभावनाएं रहती हैं। और जीवन रेखा के साथ साथ चलने वाली यह रेखाएं मंगल की रेखाएं कहलाती हैं। इस तरह की रेखाओं का यहाँ पर होना नेटिव को एनर्जेटिक बनाता है। ऐसे व्यक्ति की एनर्जी एंड स्टेमिना भरपूर रहता है और ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में भी ज़रूर कामयाब होता है। अगर हम इनके शुक्र पर्वत यानी वीनस माउंट की बात करें तो यह जो एरिया है आपको उठा हुआ नजर आएगा, उभरा हुआ शुक्र पर्वत, जिस वजह से नेटिव को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलती हैं, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति एंजॉय कर पाने में कैपेबल रहता है। लेकिन यहाँ पर इस तरह की रेखाओं का होना अच्छा संकेत नहीं होता। ऐसी रेखाएं हों तो नेटिव को कुछ ना कुछ पारिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति को अपनी फैमिली लाइफ और मैरिड लाइफ में भी थोड़ी डिस्टर्बेंस पेश आ सकती है। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो चंद्र पर्वत का जो एरिया है यहाँ से आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा और कुछ रेखाएं नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई भी। इस तरह की रेखाओं को ट्रेवल लाइंस कहा जाता है। जीवन में काफ़ी ट्रैवल भी ऐसे व्यक्ति को करने को मिलता है, लंबी दूरी की यात्राएं भी रहती हैं और इस माउंट का हल्का सा दबा हुआ होना नेटिव की एंग्जाइटी यानी बेचैनी को भी बढ़ा सकता है। ओवरऑल हाथ में काफ़ी अच्छी रेखाएं हैं, इनकी जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा डीप कट हैं, इवन हार्ट लाइन भी काफ़ी स्पष्ट है, तो बहुत ज़्यादा मेजर इश्यूज नहीं रहेंगे, लेकिन थोड़ी बेचैनी और एंग्जाइटी का इशू ऐसे नेटिव को अपने जीवन में आ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।